सबको मेरा नमस्कार। जगत कि रचना का और एक एपिसोड को मैं आपका स्वागत करता हूं। आज की टॉपिक है उत्पत्ति उनका 2 का 19 से 20, लेकिन मैं 18 पद को और कुछ समझाना चाहता हूं। उधर लिखा गया है, एक ही स्वरूप का सहाय करने वाली। इस शब्द का अर्थ है देखने में एक जैसा। सहाय करने वाली, इस शब्द का अर्थ है जो साथ में रहेगी वो हर काम में मदद करेगी। इस सहाय करने वाली का मतलब है नारी, पुरुष नहीं है। तो परमेश्वर नारी को किस तरह से तैयार करेंगे, ये परमेश्वर ने पहले से ही योजना बनाया था। 19वां पद में हम देखेंगे, परमेश्वर ने सारे पशु और पंछियों को तैयार करने के बाद आदम को पास लाया। इसी का मतलब क्या परमेश्वर ने फिर से पशु और पंछियों को बनाया? मेरे प्रियो, ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। परमेश्वर ने जगत को कैसे बनाया, यह सिर्फ यहाँ और एक बार याद किया गया है। पहले 1 का 20, 21, 24 और दोबारा 2 का 19 पद में परमेश्वर का वो काम को याद किया गया है। और आदम ने जिसका जो भी नाम दिया उसी का वही नाम हुआ। यहाँ एक सवाल आता है, अगर हम देखेंगे, मान लीजिए तोता, इसका अंग्रेजी में नाम होगा पैरोट, उड़िया में सुआ, तो फिर वो कौन सा नाम था, कौन सा नाम तोते के लिए प्रयोग किया गया था? तो फिर एक पंछी का अलग अलग नाम कब हुआ? जब बाबेल की गढ़ तैयार किया गया, उसी समय परमेश्वर ने भाषा का परिवर्तन किया, भाषा का भेद जन्माया। उसी के बाद एक पंछी का भी भाषा के अनुसार नाम बदल गया। 20 पद के अनुसार आदम ने सारे पशु और पंछी का नाम दिया, लेकिन खुद के लिए कोई साथी नहीं था। इसी के बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे। आज के लिए इतना ही। सबको फिर से जय मसीह की।